आप लोग गूगल फ़ोटो का नाम सुने होंगे, लेकिन गूगल फ़ोटो फ़ोन में किस लिए होता है? गूगल फ़ोटो में जीमेल आईडी से लॉगिन करना होता है। उससे होता क्या है, कभी भी आप गूगल फ़ोटो में जीमेल आईडी से अगर लॉगिन कर देते हो, उस सेटिंग को आप सही तरीके से ऑन कर देते हो, तो कभी भी आपका स्मार्टफोन कहीं भी अगर गुम हो जाता है या आपका फ़ोन चोरी हो जाता है या आपका फ़ोन टूट जाता है, तो बहुत सारा आपके फ़ोन में आपका पर्सनल फ़ोटो रहता है और आपका फेवरेट फ़ोटो रहता है। लेकिन आपका फ़ोन टूटने के बाद या आपका फ़ोन गुम होने के बाद आप हैरान हो जाते हो कि भाई वो जो हमारा पुराना फेवरेट फ़ोटो था अब हम कहाँ से लाएंगे और उस फ़ोटो को हम कहाँ से ढूंढेंगे। लेकिन मैं आज आपके फ़ोन का ऐसा बेहतरीन सेटिंग बताने वाला हूँ। अगर आप इस सेटिंग को ऑन कर देते हो तो आपका स्मार्टफोन चाहे टूट जाए, फूट जाए, चाहे गुम हो जाए, चाहे चोरी हो जाए, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। अब जो भी आप स्मार्टफोन नया फ़ोन लेते हो, वो, वो नया फ़ोन में आप जो भी पुराना आपका फ़ोटो रहता है, जो आप पुराना फ़ोन से आप चोरी किया हुआ फ़ोन रहता है, फिर भी आप नए फ़ोन में हर फोटो का आप रिकवर कर सकते हो, चाहे जितना भी आपका पुराना फेवरेट फ़ोटो हो, हर फोटो को आप रिकवर कर सकते हो। तो पूरा प्रोसेस जानने के लिए हमारे इस वीडियो में एंड तक बने रहे। अगर वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक कर देना, इस चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर घंटे के निशान को ऑल पे सेट कर देना। जब भी मैं मोबाइल से रिलेटिव और यूट्यूब से रिलेटिव वीडियो बनाऊँ सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन देखने को मिल सकते थे। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है mustak, आप लोग देखते रहो mustak technical YouTube channel. तो पूरा प्रोसेस जानने के लिए हमारे वीडियो में एंड तक आप लोग बने रहे।
गूगल फ़ोटो का मतलब क्या होता है? गूगल फ़ोटो देखिए, हर फ़ोन में गूगल फ़ोटो स्मार्टफोन में कंपनी की तरफ से आता है ये एप्लीकेशन गूगल फ़ोटो का। जैसे आप गूगल फ़ोटो को यहाँ पे ओपन करते हो, कुछ इस तरह का इंटरफेस आता है। तो यहाँ पे देखिए गूगल फ़ोटो को हम बैकग्राउंड में ऑफ करके रखे हुए, कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। जब भी आप गूगल फ़ोटो को ओपन करोगे तो फर्स्ट में कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पे आपको जीमेल आईडी का लोगो दिखाई देगा। इस लोगो पे आपको क्लिक करना है। एक बार लोगो पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको जीमेल आईडी आपका शो हो जाएगा। तो आप किस जीमेल आईडी पे लॉगिन करना चाहते हो तो यहाँ से आपको एरो पे क्लिक करके जितना भी जीमेल आईडी है होगा, हर जीमेल आईडी आपका यहाँ पे शो हो जाएगा। किसी भी जीमेल आईडी पे आप लॉगिन कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे देखिए बैकग्राउंड एस ऑफ है यहाँ पे, तो आपको यहाँ पे नीचे देखिए सेटिंग का ऑप्शन दिखाई देगा। सेटिंग का ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। सेटिंग का ऑप्शन पे क्लिक कर देने के बाद सबसे फर्स्ट में ऑप्शन जो दिख रहा है आपको, इस पर आपको क्लिक कर देना होगा। क्लिक करने के बाद ये वाले ऑप्शन आपको बंद दिखाई देगा। तो जैसे आप इस पर क्लिक करते हो, क्लिक करने के बाद होगा क्या, जो भी आपका फ़ोन में जीमेल आईडी होगा वो जीमेल आईडी यहाँ पे शो हो जाएगा। लेकिन जीमेल आईडी यहाँ पे क्यों दिखाई देगा आपको? जीमेल आईडी इसलिए आपको दिखाई देगा कि गूगल से आपको जीमेल आईडी कनेक्ट पहले से रहता है, लेकिन यहाँ पे गूगल फ़ोटो से आपको जीमेल आईडी को कनेक्ट करना है। इससे होगा क्या, आप गूगल पे आपका फ़ोटो जितना भी आपके फ़ोन में प्राइवेट फ़ोटो रहता है, जो भी आपका फ़ोटो रहता है गूगल फ़ोटो में सेव हो जाता है। आपके सिवा कोई भी आदमी दूसरा फ़ोटो आपका नहीं देख सकता है। इससे होता क्या, आपका फ़ोन कभी भी गुम हो जाता है या चोरी हो जाता है या टूट जाता है, तो जो भी आप नया फ़ोन लेते हो तो सेम जीमेल आईडी से उस फ़ोन में जीमेल आईडी डालते हो या पासपोर्ट डालते हो, तो जितना भी पुराना फ़ोटो रहता है आपका, जो भी चीज़ रहता है आपका पुराना, तो हर फ़ोटो या हर चीज़ आपका वो नया फ़ोन में फिर से वापस आ जाता है। इस चीज़ से ये गूगल फ़ोटो से यही फ़ायदा होता है। तो इसको इस्तेमाल कैसे किया जाता है, यहाँ पे आपको अपने एक जीमेल आईडी को सेलेक्ट कर लेना है। तो चलो हम एक जीमेल आईडी सेलेक्ट कर लिए। तो यहाँ पे स्टोरेज में कितना सारा एमबी दिया हुआ है हमारा, पंद्रह जी बी तक हमारा यहाँ पे, यहाँ पे देखिए वन से चालू हो जाता है। यहाँ से एरो जो यहाँ फुल हो जाएगा, पंद्रह जी बी तक आ जाएगा। तो समझो ये हमारा गूगल फ़ोटो फुल हो चुका है। और यहाँ से अगर आप किस किस एप्लीकेशन का फ़ोटो यहाँ पे गूगल में स्टोरेज करके रखना चाहती हो, अगर नीचे आप देखें तो बैकग्राउंड यूज पे आप क्लिक करना है आपको, तो यहाँ पे हर एप्लीकेशन आपको यहाँ पे आ जाता है। जिस एप्लीकेशन का फ़ोटो गूगल फ़ोटो में आप रखना चाहते हो उस एप्लीकेशन को यहाँ से आप ऑन कर सकते हो। अगर नहीं रखना चाहते हो तो इस एप्लीकेशन को यहाँ से आप बंद रख सकते हो। उसके बाद आप क्वालिटी का बात किया जाए तो कॉल डाटा यूजेस पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे यहाँ पे देखिए, जैसे आप कॉल डाटा यूजेस पे क्लिक करोगे कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा आपके सामने। तो यहाँ पे देखिए किस क्वालिटी में आप अपने फ़ोटो को गूगल फ़ोटो में रखना चाहते हो, तो इस हिसाब से तीस एम बी या दस एम बी या पाँच एम बी इस हिसाब से यहाँ पे आप सेलेक्ट करके रख सकते हो। लेकिन हम आपको बताएंगे अगर आप इंटरनेट डला के आप अपने फ़ोन को चलाते हो तो पाँच एम बी पे रखना, उससे आपके फ़ोटो में, आपके फ़ोटो के क्वालिटी में कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है। तो पाँच एम बी पे आप सेलेक्ट करके रखना, जो भी आपका फ़ोटो होगा एच डी क्वालिटी में होगा। जब भी आप गूगल से आप अपना फ़ोटो ढूंढोगे तो उसको आप एच डी क्वालिटी में डाउनलोड कर सकते हो। लेकिन यहाँ से आपके फ़ोन में जो आप इंटरनेट डलाते हो तो यहाँ पे अगर, अगर ज़्यादा एम बी पे आप रख देते हो तो आपका फ़ोन का एम बी बहुत ज़्यादा ख़त्म होता है आपका डाटा। तो इसको पाँच एम बी पे आपको सेलेक्ट करके रखना है। उसके बाद ये वाले ऑप्शन यहाँ से बंद होगा, तो इसको यहाँ से देखिए बैकग्राउंड यू वीडियो, तो ये वाले आपके ऑप्शन फ़ोन में बंद होगा, तो यहाँ से आपको इसको ऑन कर देना। ऑन करने से होगा क्या, गूगल फ़ोटो में आपका फेवरेट वीडियो भी अपलोड हो जाएगा और किसी भी नया फ़ोन में आप अपने फ़ोटो को या वीडियो को आप ढूंढ सकते हो और इस्तेमाल कर सकते हो। तो उम्मीद है आप लोग को एक छोटी सी वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा वीडियो को लाइक कर देना। इस चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे के निशान को ऑल पे सेट कर देना। जब भी मैं मोबाइल से रिलेटिव और यूट्यूब से रिलेटिव वीडियो बनाऊँ सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन देखने को मिल सकते हैं। पूरा वीडियो देखने के लिए थैंक यू भाई लोग। जितना हो सके उतना इस वीडियो को शेयर ज़रूर करना।